Good morning everyone. Date है आज की 3 दिसंबर 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला आर्टिकल किससे संबंधित है? तो पहला जो आर्टिकल है वो संविधान से संबंधित है। क्या हुआ, हमारे संविधान को 75 वर्ष पूरे हो चुके हैं। इस दौरान एक समारोह का आयोजन किया जा रहा था। अभी जो समारोह का आयोजन किया जा रहा था ना, इसमें हमारे राष्ट्रपति जी कौन है, द्रौपदी मुर्मू जी, उपराष्ट्रपति जी और भी कई मंत्री शामिल हुए थे। तो इस दौरान कई बातें की गई है संविधान के बारे में, उन सब के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें जो पॉइंट दिए गए हैं ना, कुछ तो ज़्यादातर पॉइंट तो पॉलिटिकल है, वो तो आपके काम के नहीं है, पर दूसरे जो पॉइंट है वो आपके काम आ सकते हैं, जो आप एग्जाम में लिख सकते हो। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या क्या बातें हुई है। क्यों न्यूज़ में है कि संविधान को आयोजित हुए, संविधान को अपने अपनाए हुए 75 वर्ष पूरे हो चुके हैं। इस वर्षगांठ के आयोग पर, इस वर्षगांठ, इस वर्षगांठ के अवसर पर एक समारोह आयोजित किया जा रहा था। इस दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी और कई नेताओं ने सभा में भाग लिया और इसे संबोधित किया। अब हम जानेंगे जो अलग-अलग नेता शामिल हुए थे उन्होंने क्या-क्या बातें करी है। सबसे पहले बात करते हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने क्या बातें की। तो राष्ट्रपति जी ने अपने संबोधन में बताया कि हमारा जो संविधान है वो प्रगतिशील है। प्रगतिशील कैसे है? समय समय पर इसमें संशोधन होते रहे हैं, बदलाव आते रहे हैं, तो ये एक प्रगतिशील संविधान है, आगे बढ़ता रहता समय के साथ में ये आगे बढ़ने का इसका नेचर है। तो इसके नेचर कैसे हैं? तो हमारे संविधान का जो नेचर है वो प्रगतिशील नेचर है, यानी कि प्रगतिशील इसकी प्रकृति है। इस बात पर राष्ट्रपति जी ने जोर दिया। साथ ही साथ इन्होंने बताया कि जो हमारे कार्यपालिका, ठीक है, न्यायपालिका और कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका, इन तीनों को साथ में मिलकर काम करने की आवश्यकता है। ये तीनों साथ में मिलकर काम करेंगे तभी जो नागरिकों का जो जीवन है उनको बेहतर बनाया जा सकता है। संविधान की जो भावना है उनके अनुरूप ये कार्य कर सकते हैं। तो संविधान की भावना के अनुरूप कार्य करने के लिए, नागरिकों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका को साथ में मिलकर कार्य करने की आवश्यकता है। साथ ही साथ में इन्होंने कहा राष्ट्रीय एकता, सामाजिक सद्भाव, महिलाओं की गरिमा, पर्यावरण संरक्षण, वैज्ञानिक सोच और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए नागरिकों को अपने मौलिक कर्तव्यों की भूमिका पर निभानी चाहिए और इस पर इन्होंने प्रकाश डाला है। तो ये सारे जो शब्द है ना, काफ़ी अच्छे वर्ड है, इनका आप उपयोग कर सकते हो कि नागरिकों को किस किस चीज़ों की भूमिका निभानी चाहिए, हमारा जो संविधान है, मतलब इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन है तो वहाँ पे ये शब्दों का उपयोग किया जा सकता है। राष्ट्रीय एकता, सामाजिक सद्भाव, महिलाओं की गरिमा है, पर्यावरण संरक्षण है, वैज्ञानिक सोच है, जब हम बात करते हैं ना कि जब हम आंसर राइटिंग करते हैं तो हमारे पास में वर्ड्स नहीं होते, हम लिखे क्या, हमें नॉलेज है लेकिन लिखना नहीं आता। तो वहाँ पर अगर इस प्रकार से जो आप डेली आर्टिकल वगैरह पढ़ते हो तो वहाँ पे ये जो शब्द होते हैं ना, ये आपको आंसर में लिखने में काम आ जाते हैं। तो आपके जो भी मन में विचार हैं उनको शब्दों का रूप देने के लिए ये जो शब्द होते हैं काफ़ी अच्छे शब्द हैं, इनका उपयोग किया जा सकता है। तो आपका आंसर है वो बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, तो इंग्लिश में भी एक बार देख लो। न्यूज़ तो हमें देख ली, राष्ट्रपति जी ने क्या-क्या बातें करी है। उन्होंने कहा कि जो हमारे संविधान का नेचर है वो प्रोग्रेसिव नेचर है। इन्होंने एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी का बात करिए, इन सबको साथ में मिलकर काम करना चाहिए, तभी जीवन है, लोगों का जीवन है उनको बेहतर किया जा सकता है। हमारे जो संविधान की स्पिरिट है, कॉन्स्टिट्यूशन की जो आत्मा है, उनके अकॉर्डिंग काम किया जा सकता है। इन्होंने हाईलाइट किया, क्या हाईलाइट किया है, एक तो फंडामेंटल ड्यूटी को हाईलाइट किया है, साथ ही साथ में इन्होंने कहा promoting of national unity, social harmony, women dignity, environmental protection, scientific temper और सेफ गार्डिंग पब्लिक प्रॉपर्टी, इन सब के बारे में इन्होंने बात की है। तो ये अच्छे वर्ड आप उपयोग में ले सकते हो। ठीक है जी। अब राष्ट्रपति जी है जगदीप धनखड़ जी, उपराष्ट्रपति, इन्होंने क्या बातें की है, तो इन्होंने देखो कुछ पॉलिटिकल बातें करी है, उनको हम नहीं देखेंगे। तो इन्होंने जो पहली बात करी है वो अंबेडकर जी के बारे में की है और इसमें विपक्ष की आलोचना करी। तो ये जो पॉइंट है हमारे काम के नहीं है, तो इसमें ज़्यादातर पॉइंट हमारे काम के नहीं है, पर एक चीज़ ये आप देख सकते हो, ये पॉइंट आपके काम आ सकता है कि हमारे सरकार की तीन शाखा है, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। इन तीनों के बीच में जो शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत है, यानी कि सेपरेशन ऑफ पावर का जो सिद्धांत है, तीनों जो भी शक्तियाँ हैं वो अलग-अलग काम करेगी। ये विधायिका अलग काम करेगी, कार्यपालिका अपना काम करेगी और न्यायपालिका अपना काम करेगी। तो अब पीछे तो राष्ट्रपति जी ने बोला था साथ में मिलकर काम करना है, अब यहाँ पे बात हो रही है अलग-अलग काम करना, तो ये कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहे, नहीं ये कॉन्ट्राडिक्ट नहीं है, साथ में मिलके इन द सेंस है कि देश को आगे बढ़ाना है ना, उस मामले में साथ में मिलकर काम करना है, और जब अपनी शक्तियों का उपयोग लेना है तो राष्ट्र न्यायपालिका अपना काम करेगी, कार्यपालिका अपना काम करेगी और विधायिका अपना काम करेगी। इस प्रकार से काम होगा तब देश पूरा आगे बढ़ सकता है। तो साथ में मिलकर भी काम करना है और अपनी लिमिट भी पता होनी चाहिए कि हमें कब तक एक दूसरे के क्षेत्र में इंटरफेयर करना है, हस्तक्षेप करने की आवश्यकता है। तो शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर भी जोर देने की इन्होंने बात किया है, तभी लोकतंत्र जो हमारा है वो प्रभावी रूप से काम कर सकता है। तो यही बात करी इन्होंने। Emphasize the important, importance of separation of power, three branch of government, कौन सी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव एंड जुडिशियल, तभी हमारी डेमोक्रेसी के अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हो। तो ये बात की गई। फिर कुछ नेताओं ने भी बातें करी थी बट वो नहीं देखेंगे क्योंकि वहाँ पर राजनीति बहुत ज़्यादा दी हुई थी। तो एक दो पॉइंट थी हमने देखे जो आपके आंसर वैरायटी में काम आ सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है सेक्युलर सोशलिज्म और सेक्युलरिज्म पर। देखो सोशलिज्म यानी कि समाजवाद, समाजवाद और सेक्युलरिज्म यानी कि धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता। अब इन पर है ना बार बार सुप्रीम कोर्ट में इस इन दोनों शब्दों पर बार बार फैसले जाते हैं, केस जाते हैं, इसमें अपील दर्ज की जाती है और सुप्रीम कोर्ट इन पर बार बार से अपना निर्णय रखता है। तो बात कर लेंगे आज इनके बारे में कि दरअसल ये वर्ड है क्या, इनका महत्व क्या है, हमारे संविधान में इनका क्या स्थिति है, इन सब के बारे में जानेंगे। ठीक है, पहले हम बात करेंगे ना संविधान की। तो ओरिजिनल संविधान में इन दो शब्दों को ऐड नहीं किया गया था, अभी इनको प्रस्तावना में ऐड किया गया है, बट ये ओरिजिनल संविधान में नहीं थे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये टॉपिक है न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में इसलिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने बात किया है कि जो सोशलिस्ट है वो और सेक्युलरिज्म है, ये प्रीलिम्ब का पार्ट है, प्रीलिम्बल जो हमारी प्रस्तावना उनका, और ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, तो वो सब हमको पता है। अब हम देखेंगे बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, प्रस्तावना में किस प्रकार से इनको ऐड किया गया था, उनके बारे में डिटेल से ऐड बात करेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले प्रस्तावना की। प्रस्तावना के बारे में बात करें तो उनमें कुछ वर्ड दिए गए, हमारे संविधान की प्रस्तावना में कुछ वर्ड दिए गए हैं, उनमें जो काफ़ी सारे वर्ड दिए जो प्रस्तावना है, the constitution of Indian preamble, preamble. तो प्रस्तावना में कुछ वर्ड तो पहले से थे, तीन वर्ड बाद में ऐड किए गए। कौन कौन से हैं? एक सोशलिज्म, ठीक है, समाजवाद, दूसरा सेक्युलरिज्म धर्मनिरपेक्षता, और तीसरा दिया गया है यूनिटी यानी इंटीग्रिटी के वर्ड दिए गए, इंटीग्रिटी। ये तीन वर्ड बाद में दिया गया, तो एस एस आई ये तीन वर्ड बाद में जोड़े गए हैं। कब जोड़े गए हैं? ये हुआ था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, उसके तहत ये जोड़े गए थे। ये सबसे बड़ा अमेंडमेंट था आज दिन तक का। सबसे बड़ा अमेंडमेंट कौन सा है? बयालीसवां संविधान संशोधन आज दिन तक का सबसे बड़ा अमेंडमेंट है। इस बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए थे और प्रस्तावना में जो पहली बार प्रस्तावना में आज दिन तक ओनली एक बार ही संशोधन हुआ है, वो भी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ही प्रस्तावना में संशोधन किया गया है। हमारे संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? केवल एक बार। पहला पॉइंट याद रखना, कब हुआ है? बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद ही इसमें संशोधन किया गया था। क्या चीज़ें नहीं जोड़ी, जो चीज़ें जोड़ी गई थी, क्या घटाई गई थी? घटाया कुछ भी नहीं गया था, जोड़े गए थे तीन वर्ड, सेक्युलरिज्म, सोशलिज्म, इंटीग्रिटी। इन तीनों चीज़ों को जोड़ा गया था, घटाया कुछ भी नहीं गया था। ठीक है, इससे पहले ये तीनों चीज़ इसमें ऐड नहीं हुई थी। तो sovereign, socialist, secular, democratic republic है भारत। यहाँ पे जस्टिस है, लिबर्टी है, इक्वालिटी है, फ्रेटर्निटी है, ये सारी बातें इसमें लिखी गई है। तो तीन वर्ड इसमें नए ऐड किए गए थे। ठीक है जी, बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। उसके बाद में केशवानंद भारती आया। देखो, गवर्नमेंट और सुप्रीम कोर्ट के बीच में उन दोनों उन दिनों में तनाव चलता था।
सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला देती थी, गवर्नमेंट उसके खिलाफ में क्या अमेंडमेंट एक्ट लेके आती थी, फिर सुप्रीम कोर्ट फैसला देती थी, फिर गवर्नमेंट अमेंडमेंट एक्ट लेके आती थी। इस प्रकार सुप्रीम गवर्नमेंट है वो बयालीसवां संविधान संशोधन लेके आई और सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दे दिया, केशवानंद भारती केस लेके आ गई सुप्रीम कोर्ट। केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि जो हमारी प्रस्तावना है, प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, बट क्या चीज़ें संशोधित की जाएगी वो सुप्रीम कोर्ट ने बताया। कुछ चीज़ें इसमें हैं वो बेसिक स्ट्रक्चर है, और बेसिक स्ट्रक्चर है उसको आप संशोधित नहीं कर सकते हो। सिंप्लीफाई शब्दों में समझे तो यहाँ पे देख लो, सबसे पहले बात हो रही थी जब से हमारा संविधान बना फिर देश आज़ाद हुआ, उसके बाद से बात चल रही थी कि प्रस्तावना है क्या, क्या प्रस्तावना है वो संविधान का भाग है, क्या ये संविधान का अंग है, इसका उपयोग क्या है, इसको क्यों रख रखा है। तो ये जब सुप्रीम कोर्ट में मामला गया तो उस टाइम में आप देखो कि नेहरू जी की सरकार है, नया नया देश आज़ाद हुआ था, तो सुप्रीम कोर्ट इतना स्ट्रांग नहीं था कि वो सरकार के खिलाफ फैसला दे। तो 1960 का बेरूबारी केस था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि प्रीएम्बल यानी कि प्रस्तावना है वो संविधान का भाग नहीं है। 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया बेरूबारी केस में कि प्रस्तावना है वो संविधान का पार्ट नहीं है, प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है। ये कब था? 1960 में। तब सुप्रीम कोर्ट इतना स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट फिर अपनी जो गवर्नमेंट थी वो अलग अलग अमेंडमेंट एक्ट लेते आई थी। इसके जवाब में केशवानंद भारती केस आया था 1973 में। केशवानंद भारती केस कब आया था? 1973 में आया था। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया कि इन इस दौरान ये जो केस था काफ़ी बड़ा था, इसमें काफ़ी सारी जजमेंट दी गई थी काफ़ी अलग अलग विषयों पे। यहाँ पे प्रीलिम्बल प्रीएम्बल पे था, प्रस्तावना पर था, फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बारे में भी बात की गई थी, इन दोनों में सर्वोच्च कौन है, कब फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होगा, ठीक है। तो काफ़ी सारी मुद्दों पर चर्चा हुई थी। तो इस दौरान एक और चीज़ भी चर्चा हुई थी, वो हुई थी प्रस्तावना में। इन इस मुद्दे में पूछा गया क्या ये प्रस्तावना है वो संविधान का पार्ट है या नहीं है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बताया, सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि ये जो प्रस्तावना है ये संविधान का भाग है। पहला पॉइंट याद रखना, प्रस्तावना संविधान का भाग है यहाँ पे। दूसरा पॉइंट सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ बताया कि प्रस्तावना भाग तो है ही है, बट इसमें संशोधन किया जा सकता है, इसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है। अब अमेंडमेंट कैसे किया जा सकता है? वो आर्टिकल 368 के तहत अमेंडमेंट किया जाता है। आर्टिकल 368 के तहत अमेंडमेंट कैसे होता है? एक होता है स्पेशल अमेंडमेंट, एक होता है नॉर्मल। स्पेशल में जितने भी मेंबर है उसके two by third, one by two total का, टू बाई थर्ड वोटिंग दे रहे उसका। इस प्रकार से स्पेशल जो मेजोरिटी होती है उसके साथ ही संशोधन किया जा सकता है।
तो ये बात करी थी सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती की केस में कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। इससे पहले बेरूबाड़ी में कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रस्तावना भाग नहीं है, अमेंडमेंट किया जा सकता है, बट सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती ने बताया कि ये जो प्रस्तावना प्रीएम्बल है ये संविधान का भाग है, इसमें संशोधन किया तो जा सकता है बट केवल संशोधन है वो 368 के तहत ही किया जा सकता है। बट इसमें एक टॉपिक आया था, कॉन्सेप्ट आता बेसिक स्ट्रक्चर का। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि हमारे संविधान में कुछ बातें ऐसी है जो बेसिक स्ट्रक्चर मानी जाएगी, यानी कि संविधान का मूल अंग माना जाएगा। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये हम तय करेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर होगा क्या। जैसे इन्होंने कहा फंडामेंटल राइट है वो बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है वो बेसिक स्ट्रक्चर है। साथ ही साथ में इन्होंने कहा ये हमारा सेक्युलरिज्म है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। तो ऐसे कई इन्होंने लिस्ट दी और भी समय समय पर ये लिस्ट देते जाते हैं कि ये चीज़ बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है या नहीं है, ये तय करने का फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट करेगा। तो बेसिक स्ट्रक्चर का जो कॉन्सेप्ट आया था वो भी केशवानंद भारती केस से आया था, जो कि 1973 में हुआ था, ठीक है। तो इसमें प्रस्तावना को माना गया संविधान का भाग है, प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है। ये संशोधन है वो 368 के तहत होगा, लेकिन क्या संशोधित किया जाएगा, अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है तो उसमें संशोधन नहीं किया जा सकता है। बेसिक स्ट्रक्चर कौन तय करेगा, तो वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तय किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में L I C of India case आया 1995 में। इस दौरान भी कहा कि जो हमारा प्रीएम्बल है वो पार्ट है किसका, इंटीग्रल पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का इंटीग्रल पार्ट है। अभी वर्तमान सिचुएशन क्या है, वर्तमान सिचुएशन भी यही है कि जो हमारा प्रस्तावना है वो संविधान का इंटीग्रल पार्ट है, इसमें संशोधन किया जा सकता है 368 के तहत। ना तो ये जो हमारी विधायिका है लेजिस्लेटर उनको पावर देता है प्रस्तावना, ना उनसे पावर लेता है, ठीक है। तो ये ना तो पावर का सोर्स है ना ये पावर को रोकता है। तो ये क्या करता है, न तो इसको जस्टिसेबल है, यानी कि आप अगर प्रस्तावना का कोई है मुद्दा वो अगर लागू नहीं हो रहा है तो इसके लिए आप कोर्ट में नहीं जा सकते, सुप्रीम कोर्ट में जाके यही नहीं कह सकते कि प्रस्तावना को लागू नहीं क्यों किया जा रहा है। तो ये नॉन जस्टिसेबल है और इसके जो प्रोविजन है इनको इन्फोर्सेबल नहीं किया जा सकता है, तो not enforceable है, ठीक है। कोर्ट में जाके इनको इन्फोर्स करवाने के लिए कह नहीं सकते हैं। तो प्रीएम्बल है, पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये ऑलरेडी हमें पता है, लेकिन इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, अगर ये न भी होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सारी बातें की गई थी अभी करंट सिनेरियो में ये सारी बातें हैं। तो ये देख लो, बेरूबाड़ी केस आया था 1960 में, प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है। केशवानंद भारती केस आया था, अंग है, बल्कि कुछ और भी बातें की थी। एल आई सी केस आया, उसमें भी बातें की, अंग है और इसमें संशोधन किया जाता है 368 के तहत। फिर वर्तमान स्थिति ये दी हुई हमने देखा, न्यायोचित नहीं है, न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है, स्वतंत्र रूप से इसका कोई कानून पर, पर प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। हिस्ट्री के बारे में बात करें, प्रीएम्बल की हिस्ट्री के बारे में, प्रस्तावना के इतिहास के बारे में बात करें तो इनको उन्नीस में अडॉप्ट किया गया था, तब इसमें ये वर्ड थे सोवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये वर्ड इसमें ऐड थे। इन वर्ड का हम आगे मतलब ही देखेंगे। सोवरन का मतलब क्या होता है, डेमोक्रेटिक का मतलब क्या होता है, रिपब्लिक का। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं वो ऐड नहीं की गई थी, जैसे सोशलिस्ट है, सेक्युलर है, इन वर्ड को यहाँ पर ऐड नहीं किया गया था क्योंकि देश नया नया आज़ाद हो रहा था उस टाइम, वैसे ही माहौल इतना ख़राब था। सोशलिस्ट वर्ड को इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि देश, देश के पास में इतने संसाधन नहीं थे जो पूरे लोगों का भरण पोषण कर सके, इसलिए इस वर्ड को ऐड नहीं किया। सेक्युलरिज्म वहाँ पे तनाव ना हो जाए इसलिए सेक्युलर वर्ड को ऐड नहीं किया गया। बट जो हमारे संविधान की आत्मा थी, हमारे संविधान को जिस प्रकार से स्ट्रक्चर था उसमें ऑलरेडी इनका समावेश था। जैसे हमारे संविधान में फंडामेंटल राइट थे, उसमें भी सेक्युलरिज्म के कॉन्सेप्ट थे, डीपीएसपी है उसमें सोशलिज्म के कॉन्सेप्ट थे, तो ये पहले से मौजूद तो थे बट इनको एक रूप नहीं दिया गया था। बाद में उन बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इनको एक फाइनल रूप दे दिया गया, संविधान की प्रस्तावना में ऐड कर दिया गया। तो पहले ये थे नहीं, पहले उनका आचरण इस प्रकार से था कि ये वर्ड वहाँ पे होने चाहिए, और बाद में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इनको ऐड कर दिया गया। अब ये भविष्य में छोड़ दिया गया था क्योंकि जो सोशलिज्म था वो इकोनॉमिक आइडिया है और उस समय के साथ में इवॉल्व होगा, और सेक्युलरिज्म है वहाँ पर रिलीजियस जो इंटरफेरेंस की आज आवश्यकता होती है, ये बात भविष्य पर छोड़ दी गई थी। फिर ये देख लिया हमने, बेरूबारी केस आया, उसमें कहा सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना भाग नहीं है, केशवानंद ने कहा कि भाग है, ये बात चलती रहती है। अब बात करते हैं सोशलिज्म और सेक्युलरिज्म की। तो सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट क्या है, तो आर्थिक संदर्भ में देखते हैं। सोशलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है ना वो इकोनॉमिक टर्म में, यानी कि आर्थिक टर्म में। आर्थिक टर्म में मतलब क्या है, एक तो होता है कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म होता है, ठीक है, एक होता है सोशलिज्म। इन दोनों में फर्क क्या होता है? कैपिटलिज्म यानी पूंजीवाद, वो देश जो कैपिटल पे, मार्केट पे डिपेंड करते हैं, मतलब पूरा जो, जो भी चीज़ें हैं वो मार्केट डिसाइड करेगी, प्राइस किस साइड में जाएगा, पूरा मार्केट कैसे चलेगा, पूरा जो पूंजी वगैरह किस प्रकार से काम करेगी वो मार्केट तय करेगी। तो उस देशों को कहा जाता है कैपिटलिज्म या कैपिटलिस्ट कंट्री कहा जाता है। सोशलिज्म वो देश होते हैं जो राज्य तय करता है। अब जो भारत के बारे में बात करें, भारत इनिशियल टाइम होता है, देश नया नया आज़ाद हुआ था, तो भारत का नेचर था वो सोशलिज्म की ओर ज़्यादा था, वहाँ पर राज्य का इंटरवेंशन ज़्यादा था, प्राइवेट कंपनियाँ कम थी। यूएस था वो कैपिटलिज्म था, चाइना था वो सोशलिज्म था, रसिया था वो सोशलिज्म था। इस प्रकार सोशलिज्म और कैपिटलिज्म का अलग अलग आइडियोलॉजी है। यहाँ पर हम बात करते हैं आर्थिक समाजवाद की, तो ये इकोनॉमिक टर्म में होता है कि यहाँ पर राज्य का कितना हस्तक्षेप होता है। तो स्टार्टिंग में हमारे था देश था, वहाँ पर राज्य का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप था। यहाँ पे जो इंडस्ट्री थी, उद्योग थे, वो भी राज्य के नेतृत्व वाले थे। ज़्यादातर चीज़ें थी वो सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के पास थी, तो गवर्नमेंट का तो हस्तक्षेप वो ज़्यादा था। उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइन्टी वन में एलपीजी रिफॉर्म आई और इस रिफॉर्म के बाद में कुछ नई चेंजेस देखने को मिली। लेकिन उसके साथ साथ में हमने देखा कि हमें गरीबी को कम करना था, लेकिन हमने ने क्या किया, हमने असमानता को बढ़ा दिया। हमारे पास में रोजगार तो आए हमारे पास में जीडीपी बढ़ी, हमारी ग्रोथ रेट बढ़ी, लेकिन ये ग्रोथ रेट है वो इनइक्वल है। कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसे आए, कुछ के पास में बिल्कुल नहीं आए, तो इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। फिर हम हमारी गवर्नमेंट के द्वारा अभी भी प्रयास किया जा रहा है, जैसे अलग अलग योजनाओं के माध्यम से, मनरेगा है, सब्सिडी के लिए है, डीबीटी है, इन सब के माध्यम से असमानता को कम करने का लगातार प्रयास किया जा रहा है। तो अभी भी हमारा देश है कुछ हद तक समाजवाद की ओर झुकाव है। धर्मनिरपेक्षता के बारे में बात करें तो हमारा जो धर्मनिरपेक्षता है वो पश्चिमी धर्मनिरपेक्षता से अलग है। वेस्टर्न कंट्रीज में धर्मनिरपेक्ष किस प्रकार होता है, वहाँ पर जो सेक्युलरिज्म होता है उसमें धर्म में किसी भी प्रकार से स्टेट, स्टेट होता है वो हस्तक्षेप नहीं करता है, यानी कि रिलीजन में स्टेट हस्तक्षेप नहीं करता है। राज्य चाहे कुछ भी करे धर्म उसमें नहीं आएगा, धर्म में कुछ भी हो राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगा, दोनों अलग अलग काम करते हैं। बट भारत में क्या होता है, भारत में अगर धर्म के अंदर कुछ गलत चीज़ें हो रही है तो राज्य उसमें हस्तक्षेप कर सकता है। जैसे कि आपने देखा होगा तीन तलाक महिलाओं के साथ में गलत हो रहा था तो देश में क्या किया गया, हमारे देश में एक कानून लाया गया और तीन तलाक बिल ला के तीन तलाक को इनवैलिड करार दे दिया गया। इस प्रकार से अलग अलग केस के माध्यम से, अलग अलग बिलों के माध्यम से, अलग अलग हस्तक्षेप के माध्यम से जो भी धर्म के भीतर ऐसे जो क्रूर आघात होता था, धर्म के बीच में गलत नियम पर थी, गलत प्रथाएं थी, उनको रेगुलेट करने के लिए राज्य बार बार हस्तक्षेप करता आ रहा है। तो ऐसे पश्चिमी जो धर्मनिरपेक्ष है वेस्टर्न कंट्रीज में वहाँ ऐसा नहीं होता है, बट भारत का धर्मनिरपेक्ष है वो उनसे अलग है। भारत में राज्य है वो सामाजिक कल्याण के लिए गलत अगर कोई धार्मिक प्रथा है उनको रोकने के लिए कोशिश कर सकता है। सती प्रथा है उसको भी राज्य द्वारा रोका गया है, ठीक है। बाल विवाह है उसको भी राज्य द्वारा रोका गया है। तो कई प्रथाएं थी जहाँ पर राज्य ने इसमें हस्तक्षेप किया, स्टेट में इनके द्वारा हस्तक्षेप किया गया है। हमारे यहाँ पे विविधता में एकता के सिद्धांत को दर्शाता है, ठीक है जी, ये बात आपको समझ में आ गई। सोशलिज्म इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट में तो बात करते हैं डेमोक्रेटिक सोशलिज्म के जो सेंट्रलाइज पॉलिसी थी वो थी स्टार्टिंग से थी, और पहले जो हमारा देश था वो किस प्रकार से था, तो इसका झुकाव था वो गवर्नमेंट की ओर था, जो भी गवर्नमेंट ओन्ड इंडस्ट्रीज थी। बाद में एलपीजी रिफॉर्म आई उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो धीरे धीरे पॉलिसी चेंज देखने को मिली। अभी भी मनरेगा है, सब्सिडी है, डीबीटी के माध्यम से लोगों को हेल्प की जा रही है। सेक्युलरिज्म, वेस्टर्न जो सेक्युलरिज्म उसमें हमारा सेक्युलरिज्म अलग है, क्योंकि हम हैं वो इंटरफेरेंस करते हैं, धर्म में इंटरफेरेंस इंडिया में किया जा सकता है। हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो reflect the principle of unity in diversity, विविधता में एकता के कॉन्सेप्ट के बारे में बात करता है। तो ये पूरा आर्टिकल था इन सब की चीज, समाजवाद को कैसे ऐड किया गया था, धर्मनिरपेक्षता को कैसे ऐड किया गया था, इन सब के बारे में था। कुछ यहाँ पे टर्म भी दी गई है, इनके वो एक बार जान लो। ये हमारी प्रस्तावना है, प्रीएम्बल है, इसमें सोवरन सोवरन मतलब देश आज़ाद है, इंडिपेंडेंट है। सोशलिस्ट क्या होता है, सभी जो देश के वासी है, निवासी है, वो इक्वल है, तो वो क्या सोशलिस्ट। सेक्युलर धर्म है वो रिलीजन में बिना फालतू इंटरफेयर नहीं करेगा। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो लोगों के प्रति रेस्पॉन्सिबल है, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है। रिपब्लिक में क्या होगा, सारे लोग हैं वो इक्वल है, किसी को भी सुपीरियर या इन्फीरियर नहीं माना जाएगा। लिबर्टी में क्या होता है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। तो ये कुछ वर्ड है, इनका आपको मतलब पता होना चाहिए, इन वर्ड का उपयोग किए जा सकते हैं कभी भी अगर हमारे संविधान से संबंधित कुछ लिखना हो, इन वर्ड को यूज में ले सकते हो। ठीक है जी, तो ये आर्टिकल में इतना था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल में। ये क्या है, तमिलनाडु की एक आईजी है, उन पर सेक्सुअल हरासमेंट का केस लगा है। तो इतना कुछ खास पॉइंट नहीं है। कहीं इंटरव्यू में या एथिक्स में कुछ लिखना हो कि अब ये एथिक्स का वर्जन ये है, इतना पढ़ाया जाता है, बट फिर भी देखो आईजी रैंक का कोई अधिकारी है तो इनको एथिक्स तो ऑलरेडी पढ़ा ही होगा, फिर भी देखो वो सेक्सुअल हरासमेंट केस में अरेस्ट हो जाते हैं। तो वहाँ पे ऐसा कुछ लिखना हो कि आपके एरिया में कुछ ऐसा हो जाए, तो कुछ भी अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है तो आप ऐसे लिख सकते हो। ठीक है, आपको कहीं एक सिचुएशन में डाल दिया जाए तो सिचुएशन बेस में ऐसे ऐसे जो एग्जाम्पल होते हैं वो काम आ सकते हैं कि आप बात करते हो एजुकेशन का ये महत्व होता है, तो एजुकेशन इतना देने के बावजूद भी इस प्रकार के एग्जाम्पल देने को मिलते हैं, तो ये ऐसे पॉइंट आप पर वहाँ पर लिख सकते हो। तो ये एग्जाम्पल में काम आ सकते हैं, कहीं पे भी आपको कुछ लिखना हो, ऐसे में लिखना हो, एथिक्स में कुछ लिखना हो, तो वहाँ पर ये काम आ सकता है। ठीक है जी, और ये पुलिस की रैंक दे रखी है, सबसे नीचे होता है हवालदार, फिर one star A S I, S I होता है, कांस्टेबल में कुछ भी नहीं होता है, फिर इंस्पेक्टर होता है, फिर डीसीपी, फिर एएसपी, फिर क्या होता है additional SP, SP, SSP, DIG, IG और डीजीपी। डीजीपी सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी होती है। नेक्स्ट है लेक के इकोसिस्टम के बारे में और प्लास्टिक के बारे में। क्यों न्यूज़ में? न्यूज़ में इसलिए है कि प्लास्टिक है वो अभी लेक में देखी गई है, जिसके कारण से काफ़ी नुकसान देख रहा है। अब ये ज़्यादातर है ना माइक्रो प्लास्टिक देखी गई है, तो हम बात करते हैं माइक्रो प्लास्टिक क्या होता है। माइक्रो प्लास्टिक्स के बारे में बात करें तो माइक्रो प्लास्टिक है वो पाँच मिलीमीटर से पाँच मिलीमीटर से कम आकार के जो प्लास्टिक के टुकड़े होते हैं उनको माइक्रो प्लास्टिक कहा जाता है। सिंपल है, छोटे टुकड़े होंगे, माइक्रो मतलब छोटे, कितने मिलीमीटर, पाँच से कम है तो माइक्रो प्लास्टिक्स होते हैं। इनमें कहाँ होता है, इसका उपयोग कहाँ होता है, तो ये जो छोटे टुकड़े वाले प्लास्टिक होते हैं इनका उपयोग कहाँ होता है, सौंदर्य प्रसाधन मतलब जो आप ब्यूटी प्रोडक्ट यूज़ करते हो उसमें होता है, केयर प्रोडक्ट होते हैं पर्सनल केयर के प्रोडक्ट, वहाँ पर इनका यूज भी होता है। और भी कहीं जैसे कि किसी प्लास्टिक में इस्तेमाल करना है, ठीक है, ब्लास्ट में यूज़ किया जाता है, कपड़ों में इनका इस्तेमाल किया जाता है, प्लास्टिक के निर्माण में इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो कई जगह इन माइक्रो बीड्स प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है और ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है क्योंकि ना तो ये नुकसान खत्म होते कभी, पर्यावरण में लगातार समय तक बने रहते हैं, तो इनका नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता है। फिर ये देख लो सौंदर्य प्रसाधनों हैं, व्यक्तिगत जो देखभाल के उत्पाद होते हैं उनमें इनका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ में ये क्या करते हैं, जरूरी नहीं कि ओनली इन प्रोडक्ट में उपयोग भी किया जाता है। कई बार क्या होता है, बोतल है, प्लास्टिक है उनको आपने फेंक दिया, ये फेंक दिया, अब सूर्य की किरणों में आएंगे, धीरे धीरे पड़े रहने से क्या टूट जाएंगे, तो ये छोटे छोटे प्लास्टिक में बिखर जाएंगे। तो इस प्रकार से भी माइक्रो प्लास्टिक बन सकता है। तो ऐसा नहीं है कि माइक्रो प्लास्टिक्स केवल इंडस्ट्रीज में बनता है, कभी कभार क्या होता है ऐसे प्रोडक्ट होते हैं वो टूटने से भी माइक्रो प्लास्टिक्स बन सकते हैं। अब माइक्रो प्लास्टिक्स का नुकसान ये होता है कि ये क्या होता है, बहते हुए जल में चले जाते हैं, वाटर बॉडीज में चले जाते हैं, जिसके ये जो बर्ड्स होते हैं, एनिमल लाइक कछुआ है, फिर क्या होता है फिश होते हैं, उनके शरीर में चले जाते हैं, लंबे समय से उनके शरीर में इकट्ठा रहते हैं। इनसे उनका क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, जो पाचन तंत्र वो खराब हो जाता है, और जो समुद्री जल होते हैं, जीव होते हैं, वो मर भी सकते हैं, और इनका इंसानों में भी नुकसान हो सकता है, क्योंकि इसका सेवन है जो इंसान करते हैं तो वो इंसानों के लिए भी घातक सिद्ध हो रहे हैं। इस प्रकार के बारे में बात की जा रही है। तो माइक्रोप्लास्टिक्स लेस देन फाइव मिलीमीटर के साइज़ के होते हैं। इनका यूज़ कहाँ होता है, पर्सनल केयर प्रोडक्ट में होता है, कॉस्मेटिक में यूज़ होता है, इंडस्ट्रियल स्क्रब्स में यूज़ होता है। अपार्ट फ्रॉम कॉस्मेटिक्स में इनका यूज़ होता है, जो बड़े बड़े प्रोडक्ट होते हैं वो टूट जाते हैं प्लास्टिक छोटे छोटे पीस में, और वो भी माइक्रो प्लास्टिक बन सकते हैं। नुकसान क्या होता है, नुकसान ये होता है कि बर्ड्स है, टर्टल्स है, उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में चले जाते हैं तो उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो पूरी तरह से बिगड़ जाता है। तो इससे क्या होता है, मरीन एनिमल होते हैं उनको नुकसान कर जाता है ये। तो पूरा सिस्टम जो मरीन सिस्टम है इनकी वजह से पूरा फूड चेन खतरे में आ जाता है। ठीक है जी। अब क-, ऐसा एक रिसर्च में, एक रिपोर्ट में पाया गया है कि ये जो प्लास्टिक है ना वो कहाँ कहाँ देखे गए, ये मरीन ट्रेंच में भी प्लास्टिक देखे गए। मरीन ट्रेंच जो सबसे गहरा पॉइंट है वहाँ पर भी प्लास्टिक पहुँच गए। सोचो कहाँ कहाँ प्लास्टिक पहुँच गया भाई साहब, आप सोच नहीं सकते हो। फिर माउंट एवरेस्ट पर भी ये देखा गया है, माउंट एवरेस्ट जहाँ पर पॉसिबल है वहाँ कौन प्लास्टिक लेके गया होगा, पर वहाँ पर भी प्लास्टिक देखा गया है, क्योंकि खराब तो होती नहीं, कोई ऊपर गए होंगे ट्रैकिंग करने के लिए, ऊपर छोड़ के आ गए और नष्ट तो होती नहीं तो पड़े रह गए। फिर आइसलैंड में, ग्लेशियर में, मेरियाना ट्रेंच में, आर्कटिक की बर्फ में, इन सग-, सभी जगह ये पहुंच गए हैं। तो देखो इनका कितना प्रभाव बढ़ गया है, कहाँ कहाँ ये पहुंच रहे और कितना ये नुकसान कर सकते हैं। ठीक है, अभी बात की जा रही है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो प्लास्टिक के अपशिष्ट जो होते हैं उनके प्रबंधन के लिए नियम लाए गए थे, उनका जो पालन सही से नहीं हो रहा था और वो प्ला-, जो पालन करने में अलग-अलग शहर थे वो फेल हो चुके हैं, तो इसका पालन सही से नहीं किया जा रहा है। तो यहाँ पे यही बात की गई है। माइक्रोप्लास्टिक्स कहाँ कहाँ देखे गए हैं, रिमोट एरिया में देखे गए हैं, जैसे माउंट एवरेस्ट है, आर्कटिक स्नो है, आइसलैंड के जो ग्लेशियर है वहाँ पे मेरियाना ट्रेंच में देखे गए हैं। रिसेंटली इश्यू देखा गया है कि प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल थे वो सिटीज़ वो फेल हो गए इंप्लीमेंट करने में, जो एग्जिस्टिंग लॉ, लॉ थे, एग्जिस्टिंग रूल थे, उनको भी ये पूरा नहीं कर पा रहे, उनको सही से लागू नहीं कर रहे हैं। ठीक है जी। अब है माइक्रोप्लास्टिक, हम देख ही चुके छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, बड़े बड़े छोटे टुकड़े होते हैं, वो छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, इससे क्या बन जाता है, माइक्रोप्लास्टिक बन जाता है। और ये काफ़ी नुकसान भी करते हैं। ये जो समुद्र में चले जाएंगे, उनका जो जीव है उसको उपयोग करेंगे, खाएंगे, उनके पेट में जाएंगे, तो ये उनके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। ठीक है, ये आपको पता होगा। एनवायरनमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ये क्या होते हैं, एक तो बायोडिग्रेडेबल नहीं होते हैं, मतलब ये नष्ट नहीं होते, बड़े लंबे समय तक बने रहते हैं अपनी अवस्था में। नुकसान मतलब एक तो क्या होता है, पेड़ पौधे वगैरह होते हैं वो डिग्रेडेबल हो जाते हैं। ठीक है, डिग्रेड होने से क्या होता है कि वो नष्ट हो जाएंगे, तो ठीक है वो खाद में उर्वरक में बन जाएंगे, बट ये डिग्रेड होते नहीं, लंबे समय तक पड़े रहते हैं, तो पेट में जाएंगे किसी भी जानवर के तो वहाँ पे जाके नुकसान करेंगे। फिर ये क्या होते हैं, ये प्राइमरी और सेकेंडरी जो माइक्रोप्लास्टिक्स होते हैं वो किस में एक्यूमुलेट कर जाते हैं, जीवों में जमा हो जाते हैं। मतलब पहला को जीव है वो खाएगा इसको, फिर कोई दूसरा जीव है वो छोटे इस जीव को खाएगा, तो ये प्लास्टिक इसमें जाएंगे। इस प्रकार से ये बने रहते हैं और लंबे समय तक बने रहते हैं, फिर जीवों को नुकसान कर सकते हैं। समुद्री जीवों को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं, ये काफ़ी जहरीले होते हैं और ये पूरे प्रदूषण को बढ़ाते हैं और इसमें कई बड़े-बड़े योगी भी तत्व भी होते हैं, लाइक इसमें कई और धातु भी शामिल हो जाते हैं, वो, वो और भी नुकसान करते हैं। मतलब एक तो खुद ही प्लास्टिक है और इसमें कई सारे धातु भी होते हैं। अब कुछ जो अध्ययन किया गया था, रिसर्च किया गया था, उसमें कुछ चीज़ें पाई गई। क्या चीज़ें पाई गई? जो सबसे ज़्यादा माइक्रोप्लास्टिक देखा गया ना वो मछलियों में देखा गया है, ये शंख होते हैं ना सेल्फ फिश, इनमें देखा गया है। और इनमें क्या देखा गया, मैक्रोफोना है, उनमें पाया गया है। मतलब सबसे ज़्यादा माइक्रोप्लास्टिक है वो इनमें देखा गया है। इनमें देखा गया है कि माइक्रोप्लास्टिक में क्या-क्या चीज़ें शामिल थी। माइक्रोप्लास्टिक सबसे ज़्यादा मछली में, शंख में देखा गया है। बट जो माइक्रोप्लास्टिक थे उनमें क्या-क्या चीज़ें थी, तो उनमें रेशे थे, रे-, प्लास्टिक के टुकड़े थे, फिल्म थी, ये सारी चीज़ें शामिल थी। और भी कई खत-, खतरनाक धातुएं थी, जैसे क्या-क्या थी, जैसे के बारे में बात करें नायलॉन थी, पॉलीयूरेथेन थी, फिर पॉलीथीन थी, ये सारी चीज़ें भी ये माइक्रोप्लास्टिक के साथ में शामिल थी। और खतरनाक धातु के बारे में बात करें, लोहा है, बेरियम है, मोलिब्डेनम है, ये सारी चीज़ें भी इस प्लास्टिक के साथ में शामिल थी। तो देखो प्लास्टिक के साथ में क्या-क्या चीज़ें पेट में जा रही है, कितना नुकसान कर सकती है। ठीक है, की फाइंडिंग क्या थी, हाईएस्ट कंपोजिशन किस में था, ये था माइक्रोफोना होते हैं ना, मैक्रोफोना, फिश है और सेल फिश है, इनमें देखा गया है। क्या क्या होता है इसमें, फाइबर है, फ्रेगमेंट है, फिल्म है, ये सारी माइक्रो जो प्लास्टिक होते हैं उनके साथ में देखी गई है। फिर और क्या हो सकता है इसमें, हेजार्डस हैवी जो मेटल होते हैं वो भी देखने को मिले। क्या क्या चीज़ें हो सकती है इसमें, मोलिब्डेनम है, आयरन है, बेरियम है, ये सारी चीज़ें माइक्रो प्लास्टिक्स के साथ में शरीर में पाई गई है, तो काफ़ी ज़्यादा ये नुकसानदायक हो जाते हैं। फिर ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। फिर सोर्स ऑफ माइक्रोप्लास्टिक्स क्या होते हैं, ये नगर पालिका के जो वेस्ट होता है उनका सही से निपटान नहीं होता है, तो ये भी इनका सोर्स है। बड़े बड़े टुकड़े प्लास्टिक के टुकड़े होते हैं, वो टूटने से छोटे प्लास्टिक बन जाते हैं। सौंदर्य के जो साधन होते हैं उनसे भी जो, जो ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं उनसे भी ये माइक्रोप्लास्टिक से वो बन जाते हैं या उनका निर्माण हो जाता है। तो अलग-अलग के द्वारा अलग-अलग चीज़ें उनके द्वारा माइक्रोप्लास्टिक का उत्पन्न होते हैं या माइक्रोप्लास्टिक पेट में चले जाते हैं। पेट में जाने के लिए तो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन माइक्रो प्लास्टिक्स कैसे बाहर आते हैं, या इसका सोर्स क्या है? तो सोर्स यही है, बड़े बड़े प्लास्टिक का टूटना, फिर ये ब्यूटी प्रोडक्ट में इनका उपयोग किया जाना, इंडस्ट्री में इनका उपयोग किया जाना, इन सब के सोर्स के द्वारा माइक्रो प्लास्टिक है वो जनित उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो ये इनका सोर्स है। फिर इनको रोकने के लिए क्या चीज़ें की जा रही है? स्वच्छ भारत मिशन है, national dashboard of elimination of single use plastic है, ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। Plastic waste waste management rule 2022 ये चलाया जा रहा है। इंडिया प्लास्टिक पैक्ट चलाया जा रहा है, प्रोजेक्ट रिप्लान चलाया जा रहा है, मॉस्को प्रकृति है ये है, फिर यूएस प्लास्टिक कलेक्टिव है, गो लीटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट है। तो अगर कहीं आपको लिखना हो प्लास्टिक कचरे पर अंकुश लगाने के लिए क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं सरकारों के द्वारा, तो प्लास्टिक कचरे पर अंकुश लगाने के लिए सरकारों द्वारा कई सारी पहल की गई थी जो इस प्रकार है। किस प्रकार है? स्वच्छ भारत मिशन है, इसके द्वारा भी प्लास्टिक को एलिमिनेट करने का प्रयास किया जा रहा है। फिर एकल यूज प्लास्टिक और प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन के उन्मूलन के लिए राष्ट्रीय डैशबोर्ड है। फिर प्लास्टिक प्रबंधन, प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2022 है, भारत प्लास्टिक समझौता है, प्रोजेक्ट रिप्लान है, शुभंकर प्रकृति है, फिर अनप्लास्टिक सामूहिक है और है गोल्टियर प्लास्टिक प्रोजेक्ट है, पार्टनरशिप प्रोजेक्ट है। तो ये सारी चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट के द्वारा या कई यूएन के एनजीओ से उनके द्वारा चलाई जा रही है, जिससे प्लास्टिक वेस्ट को कम किया जाए। तो इस इनिशिएटिव को आप याद रखना, कहीं भी, भी लिखने में काम आ सकते हैं, ठीक है। कौन कौन से देश है उन्होंने प्लास्टिक को बैन किया है? बांग्लादेश ने 2002 में कर दिया था, न्यूजीलैंड है, चाइना है, अमेरिका है, यूरोपियन संघ है, इन सब देशों ने प्लास्टिक बैन की कोशिश की जा रही है और इस प्रकार से है। फिर हम बात करें थे लेक के बारे में, तो अष्टाईमुडी लेक थी, वहाँ पर प्लास्टिक देखा गया था। तो अष्टाईमुडी लेक के बारे में बात करें तो ये बैक वाटर झील है, बैक वाटर झील है, कहाँ की है? केरल की है। तो इसे बैक वाटर का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। तो हम बात करें ये है केरल, यहाँ पर ये है अष्टाईमुडी लेक, ठीक है। इसे कहा कहा जाता है? इसे कहा जाता है बैक वाटर लेक। सबसे पहले बैक वाटर लेक होती क्या है? बैक वाटर लेक ऐसी लेक होती है, इसका पानी देखो ऐसे चल रहा है, ऐसे फ्लो कर रहा है, बट सामने क्या आ गया? सामने आ गया है अवरोध आ गया। अवरोध क्या हो सकता है? अवरोध हो सकता है टाइड हो सकता है, ज्वार हो सकती है, ज्वार एंड वो हो सकती है अवरोध। इस टाइड के कारण ये जो पानी ऐसे ऐसे जा रहा था ना, वो वापस मुड़ गया, क्योंकि ऊपर ज्वार आ गई, तो ज्वार के कारण ये पानी वापस मुड़ गया। तो इसे कहा जाता है बैक वाटर, बैक वाटर कहा जाता है। और इस प्रकार की जो लेक होती है उनको कहा जाता है बैक वाटर लेक। पानी यूं जा रहा था, ज्वार आया सामने, ज्वार के कारण वाटर वापस मिल गया, इसे क्या कहा जाएगा? इसे कहा जाएगा बैक वाटर लेक कहा जाएगा, ठीक है। कहाँ पर ये? ये केरल में है। केरल की ये सेकंड लार्जेस्ट लेक है, केरल की ये दूसरी सबसे बड़ी लेक है। पहली कौन सी है? पहली है वेम्बनाड, वेम्बनाड है वो केरल की पहली सबसे बड़ी लेक है। सेकंड कौन सी है? सेकंड है अष्टाईमुड़ी, ठीक है। अष्टाईमुड़ी कहाँ पर है? ये कोल्लम जिला है केरल का, वहाँ पर है, दूसरी सबसे बड़ी लेक है और बैक वाटर लेक है। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ में इसे 2002 में रामसर साइट घोषित किया गया था। रामसर साइट के बारे में आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी भारत में रामसर साइट है, टोटल कितनी है, किस प्रकार से घोषित किया जाता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चल क्या इसमें कंसर्न क्या है, कंसर्न बात करें तो जनसंख्या घनत्व, ठीक है, वो देखने को मिलता है। शहरी दबाव है, उसके कारण भी साइट पे खतरा बढ़ता जा रहा है। महत्व क्या है, ये चौदहवीं शताब्दी में रोमन और फोइनिशियन थे, उनके समय की लेख है। इनका उपयोग है वो चाइना के साथ में जो ट्रेड होता था उसमें भी एक महत्वपूर्ण बंदरगाह के रूप में किया जाता था। तो इसका महत्वपूर्ण ऐतिहासिक इसका महत्व है, इतिहास में इसका काफ़ी ज़्यादा महत्व हुआ करता था। ये एक इम्पोर्टेंट बंदरगाह के रूप में कार्य करती थी। इसका जो संबंध है यहाँ पे मुनरो आइलैंड है, चावरा आइलैंड है, फिर है थेकुम्बम गोप आइलैंड है, ये तीन आइलैंड यहाँ पर प्रमुख आइलैंड है, ठीक है। ये देख लो रामसर साइट है, ठीक है। कंसर्न क्या है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, अर्बन प्रेपर, अर्बन प्रेशर है, उसके कारण इस साइट पर थ्रेट है। इंपॉर्टेंस क्या है, ये इंपॉर्टेंस यहाँ पर है, चौदहवीं सेंचुरी है। इस दौरान चाइनीज ट्रेडर है, उनके साथ में एक पोर्ट के रूप में इसका उपयोग किया जाता था। एसोसिएट कुछ आइलैंड भी है, मुनरो है, फिर थकुम्बंग है, ये सारे आइलैंड यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण आइलैंड है इसके किनारे या यहाँ पर बने हुए हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन है इससे संबंधित, इसका आंसर देने के बारे में जरूर ट्राई करना। यहाँ पे भी एक क्वेश्चन पूछा गया है जो पर्यावरण से संबंधित है, तो इसके बारे में भी ट्राई करना। ये यूपीएससी ने ऑलरेडी पूछा है, इसके बारे में भी एक बार ट्राई करना, आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। ये मेंस का क्वेश्चन है, इसको भी अवॉइड आप अटेंड जरूर करना। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ओटीटी वेव्स प्लेटफॉर्म के बारे में। क्यों न्यूज़ में है? न्यूज़ में इसलिए है कि प्रसार भारती के जो चेयरमैन है नवनीत कुमार सहगल, इन्होंने कहा है कि एक हम पोर्टल लॉन्च करेंगे, एक ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करेंगे जिसका नाम होगा ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म। तो हम यहाँ इस आर्टिकल में बात करेंगे कि ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म क्या होता है और प्रसार भारती क्या है, ठीक है। तो प्रसार भारती के बारे में, ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म के बारे में बात करेंगे। बात करें सबसे पहले ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म के बारे में, इसकी स्थापना या किसने बनाया है, इसको डेवलप किसने किया है, तो इसको डेवलप प्रसार भारती के द्वारा किया गया है। प्रसार भारती के द्वारा इसको डेवलप किया है। ओटीटी वेव्स प्लेटफॉर्म को किसने डेवलप किया है? ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म को प्रसार भारती के द्वारा डेवलप किया गया। ओटीटी वेव प्लेटफॉर्म को किसने डेवलप किया है? प्रसार भारती के द्वारा डेवलप किया गया है। किसके तहत, कौन सी मिनिस्ट्री के तहत यह आता है? तो ये आता है सूचना एंड प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसको डेवलप किसने किया है? इसको डेवलप किया है प्रसार भारती ने। ओटीटी वेव्स प्लेटफॉर्म प्रसार भारती के द्वारा डेवलप किया गया है। ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आता है, सूचना एंड प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आता है, प्रसार भारती के द्वारा डेवलप किया गया है। I F F I 2024 में इसका उद्घाटन किया गया था। इसका टैगलाइन क्या है? वेव पारिवारिक मनोरंजन की नई लहर, ये इसकी टैगलाइन है। कौन कौन सी भाषा है? अंग्रेजी, हिंदी, तमिल, कोंकणी सहित 12 भाषाओं में ये मनोरंजन देती है। गेमिंग है, शिक्षा है, खरीदारी, ये सारी सुविधा इसमें उपलब्ध है। डेवलप कौन किया था? Who is developer? Prasar Bharati under ministry of information and broadcasting. पहला पॉइंट याद रहेगा। दूसरा, I F F I 2024 में लॉन्च किया गया था। टैगलाइन क्या है? वेव्स फैमिली एंटरटेनमेंट की नई पहल। लैंग्वेज 12 लैंग्वेज है, इंग्लिश हिंदी सहित, ठीक है। एजुकेशन, गेमिंग और भी कई सारे इसमें फीचर होंगे, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आ गई आपको। नेक्स्ट, पैंसठ जो चैनल है वो इसमें लाइव स्ट्रीम करेंगे, मन की बातें और अयोध्या की जो आरती है वो भी इसमें शामिल है। और क्या विशेषता है? ग्रामीण तो सामग्री तो सुलभता करवाएगी, जो ग्रामीण एरिया है, रूरल एरिया, वहाँ पर भारत नेट के माध्यम से कनेक्टिविटी प्रदान करेगी। साथ ही साथ में छात्र के संबंधित होगी, योजनाएं होगी, फिल्म है उनके बारे में वो फिल्में भी दिखाई जाएगी, संगीत शो होंगे, एनिमेशन है, कई और भी चीज़ें इसमें दिखाई जाएगी। फिर क्या होगा इसमें साइबर जो जागरूकता होती उसके लिए I F I F T I I, Annapurna, O N D C और सी डेक के साथ में मिलकर इसमें साझेदारी की गई है। फिर जो युवा होते हैं कंटेंट क्रिएटर, उनके लिए भी कई सारे पुरस्कार वगैरह है, तो वहाँ जाके अपना जो भी मंच है उस मंच के तौर पे अपने आप को प्रदर्शित कर सकते हैं, अपना जो भी टैलेंट है वहाँ जाके दिखा सकते हैं। ये देख लो 65 चैनल है उनको स्ट्रीम किया जाएगा। यूनिक फीचर क्या क्या है? यूनिक फीचर वही है, कंटेंट अवेलेबिलिटी है, एक्सेसिबिलिटी है और लिवरेज भारत नेट का उपयोग करके रूरल कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी। फिर है यहाँ पे कई सारे कंटेंट दिए जाएंगे, फिल्म्स है, स्टूडेंट प्रोजेक्ट है, शो है, ये सारी चीज़ें हैं। Collaboration F T T I, O N D C, C DAC के साथ में सपोर्ट क्या किया जाएगा, जो भी हमारे क्रिएटर होते हैं यंग क्रिएटर, उनके लिए एक मंच प्रोवाइड किया जाएगा उनका टैलेंट दिखाने के लिए, ठीक है जी, ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रसार भारती के बारे में बात करें तो राष्ट्रीय सार्वजनिक प्रसारक है ये। प्रसार भारती क्या है? एक राष्ट्रीय सार्वजनिक प्रसारक है। ये वैधानिक स्वायत्त निकाय है, स्टेचरी इंडिपेंडेंस बॉडी है, तो वैधानिक स्वायत्त निकाय है। प्रसार भारती एक एक्ट के माध्यम से बनाई गई है, इसका मतलब एक वैधानिक बॉडी है। ये सार्वजनिक प्रसारक है, नेशनल लेवल पे सार्वजनिक प्रसारक कौन है? वो प्रसार भारती है। वैधानिक और स्वायत्त निकाय है।
स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में प्रसार भारती अधिनियम के तहत की गई थी, इसीलिए तो ये एक वैधानिक निकाय है। क्या प्रसार करती है? ऑल इंडिया रेडियो है, दूरदर्शन है, इन सब के माध्यम से सेवा का प्रसारण करती है। क्या क्या घटक है? ऑल इंडिया रेडियो है, डी डी न्यूज़ है, दूरदर्शन है, डी फ्री डिश है, ये इसके प्रसारण के घटक है। उद्देश्य क्या होगा? दूर दराज के एरिया तक सूचना, शिक्षा और मनोरंजन प्रदान करना, ये उसका उद्देश्य है। एम है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? तो ये है प्रसार भारती है, वो सूचना और पर, जो प्रसारण मंत्रालय है उनके साथ में बातचीत करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। जो ऑल इंडिया रेडियो है, दूरदर्शन है, उनसे संबंधित कोई भी मामला होता है तो सूचना प्रसारण मंत्रालय के साथ बातचीत करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है वो प्रसार भारती है। यही चीज़ लिखी गई है। नेशनल पब्लिक ब्रॉडकास्टर है इंडिया का, स्टेचरी और ऑटोनॉमस बॉडी है। 1979 में इसकी स्थापना की गई थी under the Prasar Bharati act के तहत। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या है? Public service broadcasting through All India Radio and Doordarshan. Computer ये कंपोनेंट्स क्या क्या है? ऑल इंडियन रेडियो है, दूरदर्शन है, डीडी न्यूज़ है, फ्री डिश है। प्रसार भारती ऑब्जेक्टिव क्या है? इंफॉर्मेशन प्रोवाइड, एजुकेशन प्रोवाइड करना है, इंटरनेट में प्रोवाइड करना, वो भी रिमोट एरिया में कंट्री के। ठीक है, मिनिस्ट्री के साथ बातचीत करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। कौन सी मिनिस्ट्री के साथ में? तो वो मिनिस्ट्री है ministry of information and broadcasting के साथ में बातचीत करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है जी, इस आर्टिकल में था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो सीबीएसई ने अभी एक सूचना जारी की है, इसमें उन्होंने बताया है कि जो इकलौती महिला, इकलौती छात्रा है जो अपने पिता की इकलौती बेटी है, ठीक है, इकलौती संतान है, अगर वो दसवीं में साठ परसेंट से अधिक अंक लाती है, आगे पढ़ना चाहती है, तो उनको सीबीएसई द्वारा पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। यानी कि इस योजना में कहना है, इस योजना के अकॉर्डिंग कोई अपने माँ बाप की इकलौती संतान है, कोई छात्रा है और वो आगे पढ़ाई करना चाहती है, उसने साठ परसेंट से अधिक अंक लाए हैं, तो उसको दो साल के लिए हर महीने पाँच सौ रुपये की छात्रवृत्ति दी जाएगी। ये स्कीम के बारे में था। नेक्स्ट है सी विजिल 24 के बारे में। सी विजिल 24 क्या है? ये भारतीय तट रक्षा का, भारतीय नौसेना का एक अभ्यास है, एक एक्सरसाइज है, भारतीय नौसेना के द्वारा कंडक्ट किया गया था। इसमें समुद्री सुरक्षा है, वायु रक्षा है, नौसेना सहयोग है, ये सारी चीज़ें की जाएगी। इसका उद्देश्य था हमारी जो मैरीटाइम बॉर्डर है उनको सुरक्षित किया जाए, साथ ही साथ में केबल लैंडिंग है, तेल रिग है और प्रमुख जो बंदरगाह वगैरह उनको सुरक्षा प्रोवाइड करना इस जो सी विजिल एक्सरसाइज है इसका उद्देश्य है। ठीक है, ये इजराइल का मैप है, मैप को आपको पता होना चाहिए इजराइल। ठीक है, ये कौन सा, ये गाजा स्ट्रिप है, ये है जेरूसलम, ये वेस्ट बैंक है, और इस सबको क्या कहा जाता है, इस वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप दोनों को मिला के पैलेस्टीन कहा जाता है। ये गोलन हाइट्स है, ये लेबनान है, सीरिया से बॉर्डर लगती है, जॉर्डन से लगती है, रेड सी, ये डेड सी है यहाँ पर। ठीक है, यह भी बाउंड्री पता होनी चाहिए। फिर गाजा स्ट्रिप आपको पता ही है, तो ये लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। इजिप्ट से भी बाउंड्री लगती है। ठीक है, तो इसकी लोकेशन के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कि इजराइल से कहाँ का काफ़ी न्यूज़ में था, तो इसकी लोकेशन के बारे में हर पॉइंट पता होना चाहिए। ठीक है जी, इसके बारे में था। नेक्स्ट जो है हम देख चुके हैं, ये यरूशलेम इसकी कैपिटल है और इजराइल के बारे में हम सब कुछ देख चुके हैं।
जे आर डी टाटा जी के, के बारे में, तो जे आर डी के जो टाटा जी है ना, उनके बारे में बात करें तो सबसे पहले इनको भारत रत्न मिला था, सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है वो मिला था उन्नीस सौ बानवे में, और शांति पदक भी उन्नीस सौ तिरासी में इनको मिला था। बात करें तो इनका ये पूरा नाम था जहांगीर रतन जी दादा भाई टाटा, इनका पूरा नाम था। उन्नीस सौ चार में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु कब हुई थी? उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे मृत्यु, मृत्यु हुई थी इनकी। उद्योगपति थी, विमान में अग्रणी थी और ये फिलान्थ्रोपिस्ट थे, यानी कि परोपकारी दानदाता थे। उन्होंने टाटा ग्रुप की स्थापना और नींव रखी, मतलब टाटा ग्रुप को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बात करें महत्व की तो विमान क्षेत्र में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्नीस सौ बत्तीस में इन्होंने टाटा जो एयरलाइंस है उनकी स्थापना की, जो कि टाटा एयर इंडिया के नाम से जाना गया। बाद में जो एयर इंडिया के नाम से है वो टाटा एयरलाइंस ही थी। उन्नीस सौ बत्तीस में इसकी स्थापना की गई थी, वो भी जे आर डी टाटा के द्वारा ही की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में इनको ये पहले भारतीय थे जिनको पायलट का लाइसेंस प्राप्त हुआ था। काफ़ी अच्छे इंडस्ट्रियलिस्ट थे। पचास सालों तक इन्होंने टाटा समूह की अध्यक्षता की थी। टी सी एस की स्थापना इन्होंने की थी। टाटा मोटर्स है, टी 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 सी एस है, इनमें इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये काफ़ी अच्छे परोपकार यानी कि फिलैंथ्रोपिस्ट थे, दूरदर्शी भी थे। इन्होंने कॉर्पोरेट सामाजिक रेस्पॉन्सिबिलिटी है, कर्मचारी कल्याण की वकालत की, इन्होंने टीफर की स्थापना की, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल है वो उनकी भी स्थापना इनके द्वारा की गई थी। तो ये एक पायनियर थी, इंडस्ट्रियल लीडर थी, फिलैंथ्रोपिस्ट थी और विजनर भी थे। लंबा इनका दूरदर्शन था। ये इनके बारे में था, जे आर डी टाटा जी के बारे में। तो आज की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.